सतना में सिटी कोटवाली थाना अंतरगत स्टेशन रोड की एक दुकान का ताला तोड़ कर चोरों ने हजारों रुपए पार कर दिये पुलिस ने बताया कि संचित पुत्र अब्धेश शुकला रेलवे स्टेशन मार्ग पर वंदिता इलेक्ट्रिकल के नाम से इलेक्ट्रिक सामान की दुकान चलाते हैं हमेशा की तरह वे रात को दुकान बंद कर घर चले गए लेकिन सुभा वापस आये तो शटर एक साइट टूटा मिला अंदर जाकर देखने पर कैश काउंटर से 35,000 रुपए भी गायब मिले जिससे बहसकते में आ गए माना जा रहा है कि देरात को अग्याच चोरों ने राड से शटर तोड़कर नगदी पर हाथ साफ कर दिया पीड़ित ने ठाने में शिकायत दर्ज कराई है जिस पर पुलिस जांच में जुट गई है सीजी टीवी कैमरे के फोटेज खंगाले जा रहे हैं कुछ संदेहियों को भी चिन्हित किया गया है जीवता ये क्या घटन होई है कुबा हम आये हैं दुकान खोलने हैं तो उसके बाद देखे तो सटार करीबट दस इंची भर उठा था कि अधिक पाद वह लाग दोनों थे चादी से दोनों लाग पोले तर उसके बाद उठा के अंदर जब दराज देखे तो दराज में पैसे तो पर सटाइश ताइश जाट तो नहीं कैस ले गए और कुछ ले गए समान वगरा नहीं समान को अभी जागा नहीं को दिखा हो आइसा रहा है दुकान कितने बजबंग किया थे आप रात में नव बज़े क्या नाम है आपका और देख सुपला कहां रहते हैं मुक्तियार गए